So hey there YouTube, what's going on guys, welcome back to another video. So guys यार ये वीडियो उन लोगों के लिए बहुत ही खास होने वाली है जो एक यूट्यूबर बनना चाहते हैं बट उनके पास पीसी नहीं होता है और वो मोबाइल से अपनी वीडियो को एडिट करते हैं, तो उन लोगों के लिए बहुत ही खास है। आपको पता होगा यूट्यूब का एल्गोरिथम कुछ इस तरह का होता है कि आपकी वीडियो क्वालिटी जितनी ज़्यादा अच्छी होगी उतनी तरह से वो रैंक करती है। तो मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि आप क्या करते हैं, आपके पास अगर पीसी नहीं रहता है तो आप अपने मोबाइल से वीडियो एडिट करके आप यूट्यूब पर अपलोड करते हैं, पर आपके साथ कभी कभी क्या होता है कि एक गलती हो जाती है जिसके कारण आपकी वीडियो रैंक नहीं कर पाती है। तो आपको मैं बता देना चाहता हूँ कि Kinemaster में जब आप वीडियो को एडिट करते हो, अधिकतर क्या होता है Kinemaster में ही करते हैं, तो मैं Kinemaster के लिए बता रहा हूँ कि क्या होता है। Kinemaster जब आप वीडियो को एडिट करके जब एक्सपोर्ट करते हैं तब वहाँ पर आप अपने रेजुलेशन को तो अच्छा रख पाते हैं कि हाँ भाई रेजुलेशन 1080 पिक्सल्स है, बट वहाँ पर frame rate per second जो रहता है, फ्रेम रेट FPS जो लिखा रहता है 30 FPS, 25 FPS cinematic type में, तो आपको क्या करना है कि ये 30 FPS रहता है ना, इसको थोड़ा बढ़ाना है। तो बढ़ाने के लिए कुछ सेटिंग मैं बताऊंगा जिससे आपके जो वीडियो की क्वालिटी होती है, रेजोल्यूशन तो ठीक रहता है पर उसका FPS थोड़ा सा इंक्रीज़ हो जाएगा, और FPS थोड़ा इंक्रीज़ हो जाएगा तो आपकी वीडियो क्वालिटी भी थोड़ी अच्छी रहेगी और यूट्यूब को अच्छा लगेगा कि हाँ आपकी वीडियो थोड़ी अच्छी क्वालिटी की है, तो वो रैंक कराने की कोशिश करेगा। तो आपको ये वीडियो को पूरा देखना है, तो मैं आपको बता दूंगा कि किस तरह से आपको अपनी वीडियोज़ को एडिट करना है। 60 FPS के लिए आपको क्या सेटिंग करना है कि आपकी वीडियो 60 FPS में एक्सपोर्ट हो। सो गाइस यार इस वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक ज़रूर देखना। तो चलिए शुरू करते हैं। So let get started. So hey guys, मैं आ गया हूँ अपने मोबाइल के अंदर। मैंने Kinemaster एप्लीकेशन को लॉन्च कर दिया है और यहाँ पर मैंने एक वीडियो को सिलेक्ट भी कर लिया है जिसे मैं एडिट तो मैंने कर ली है, एडिट तो नहीं, एक तरह से एग्जांपल के तौर में आपको बता रहा हूँ। इसको एक्सपोर्ट करूँगा मैं 60 FPS में। पहले आपको बता दूँ कि शेयर वाला ऑप्शन जो दिख रहा है आपको, इस पर अगर आप क्लिक करते हो तो यहाँ से आप जो है वीडियो को अपनी डिवाइस में सेव कर पाओगे। तो यहाँ पर देखिए रेजुलेशन दिया है 1080p, 720p, 360p, 540p और यहाँ पर इधर फ्रेम रेट दिया है 30 FPS, 25 FPS, 24 FPS जो सिनेमा के लिए होती है। तो आपको इसमें से क्या करना है, 30 FPS पे इसको एक्सपोर्ट नहीं करना है, आपको करना है 60 FPS पे। तो उसके लिए कुछ सेटिंग मैं आपको बता देना चाहता हूँ। तो सबसे पहले आपको करना है बैक। तो बैक वाली बटन पर जैसे ही आप क्लिक करोगे, आप बैक अपने डैशबोर्ड पर जाओगे, फिर एक बार और बैक करना और सेटिंग वाला ऑप्शन जो आपको दिख रहा है नीचे उस पर क्लिक करना है। तो सेटिंग पूरी खुल जाएगी। सबसे एंड में जाना है और यहाँ पर लिखा रहेगा एडवांस एंड एक्सपेरिमेंटल setting, इस पर क्लिक करके कंटिन्यू एनीवे कर देना है। इसके बाद आपको थर्ड ऑप्शन देखना है जिस पर लिखा है allow export frame rate higher than 30 FPS। Off करना है आपको export frame rate limited to 30 FPS जो डिफ़ॉल्ट रहती है। तो हम यहाँ पे ऑन कर देते हैं कि भैया 30 FPS से ज़्यादा FPS में हमारी वीडियो क्वालिटी सेव हो।
तो हमने यहाँ पर कर दिया है। अब आप वीडियो को जाइए जहाँ पर आपकी ये कैश मेमोरी में यहाँ पर ये स्टोर हो चुकी थी, इसको क्लिक कीजिए और यहाँ पर आप शेयर वाले ऑप्शन पर क्लिक कीजिए। उसके बाद अगर आप शेयर करोगे तो यहाँ पर फ्रेम रेट देखिए बढ़ गए हैं, 30 से 60 FPS तक आप कर सकते हो। तो आपको यहाँ से 60 FPS में कोई भी वीडियो को एक्सपोर्ट करनी है फुल HD में, तो आपकी वीडियो क्वालिटी थोड़ी अच्छी रहेगी और रैंक होने के चांसेस बहुत ज़्यादा बढ़ जाएंगे। और एक और बात फ्रेंड, इस वीडियो में मैंने इंट्रो इसलिए नहीं लगाया है क्योंकि मेरा जो पुराना वाला इंट्रो था वह कई दिनों तक तो अच्छा चलता गया चलता गया, बट यूट्यूब के कुछ एल्गोरिथम चेंजेस के कारण मेरे जो इंट्रो उसमें जो मैंने सॉन्ग लिया है बम बम तम तम, उस पर कॉपीराइट कंटेंट का नोटिस आने लग गया है, इसलिए मैंने इंट्रो नहीं लिया है। सो गाइस, ये वीडियो अगर आपके हेल्पफुल रही हो तो इस वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना अपने दोस्तों के साथ और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल का आइकन ज़रूर दबाना। कोई भी प्रॉब्लम आई हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर पूछिएगा। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।